Hello friends, good morning and welcome back to my channel. This is Priyanka and this video is related to CTET and other competitive examinations. अगर आप CTET की या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे studysqeeze चैनल से आप ज़रूर जुड़िए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट एनसीईआरटी बुक, साथ में पेडागोजी सेशन और साथ में आपको व्याकरण भी कंप्लीट करा रही हूँ। ओके, तो आज भी जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप तो समझ ही गए होंगे कि आज भी मैं आप लोगों के सामने हिंदी व्याकरण ही लेके हाजिर हुई हूँ और आज हम लेसन फोर को पढ़ेंगे और इसमें हम लोग वाक्य यानी सेंटेंस के बारे में जानेंगे। ओके, इससे पहले के भी थ्री चैप्टर मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ और ये मैं कहीं अदर बुक से लेके नहीं आई हूँ। ये बिल्कुल एक छोटे से बच्चे जो क्लास फाइव में पढ़ता है उस बच्चे की मैं बुक लेके आई हूँ। ओके, और मैं लास्ट में प्रूफ कर दूंगी आप सभी को कि ये छोटे से बच्चे की बुक है। अगर आप सीटेट पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं तो ये तो वीडियो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आप भी वन टू फाइव के टीचर बनने वाले हो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये भी मैं साथ में आप लोगों को गारंटी दे रही हूँ कि इस तरह से आप किसी भी बुक में या फिर कोई भी चैनल पे आप नहीं पढ़े होगे जैसा कि आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। गारंटी है, इसमें बहुत डीपली नॉलेज है जो कहीं और आपको नहीं मिलेगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर रही हूँ। और स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगी, वीडियो मेरा पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चूँकि ये एक बच्चे की बुक है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हर एक चैप्टर के स्टार्टिंग में कुछ छोटी सी पोयम दी गई रहती है, जिसके अंडर में आप लोग इस जो टॉपिक है इस टॉपिक को आप लोग समझ लोगे। तो चलिए इस पोयम को हम लोग पढ़ लेते हैं। सुनते कहते सबका हाल, वाक्य की है यही चाल। शंका, इच्छा, आशीर्वाद, आता प्रश्न या मन के भाव, सरल संयुक्त और मिश्रण होकर बात बताते तीनों काल। ओके, तो ये हो गया, चूंकि ये शॉर्ट में आपको सेंटेंस के बारे में बता रहा है। अब स्टार्ट कर रही हूं मैं यहाँ से। हम जानते हैं कि शब्दों के सार्थक एवं व्यवस्थित समूह को वाक्य कहते हैं। ये तो हो गई इसकी डिफिनेशन। ओके, वाक्य के द्वारा ही हम अपने विचार पूर्ण और स्पष्ट रूप से व्यक्त कर पाते हैं। वाक्य बातचीत के माध्यम से होते हैं। ओके, इस सबको भी नोट डाउन कीजिएगा। वाक्य के दो अंग हैं, उद्देश्य और विधेय। ये आप लोग जानते थे? डिट्टो 80 परसेंट मैं चैलेंज कर रही हूँ कि बहुत ऐसे स्टूडेंट होंगे जो ये सब चीज नहीं जानते होंगे अभी तक। ओके, तो फर्स्ट दो अंग होते हैं, नोट डाउन करते जाइएगा। स्क्रीनशॉट फिलहाल आप लोग ले लीजिएगा, बाद में अच्छे से नोट बना लीजिएगा। अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए होंगे तो मुझे टेलीग्राम चैनल पे फॉलो करना मत भूलिएगा, वहां पे मैं इन सबकी पीडीएफ फॉर्म डाल दूंगी। ओके, तो अब हम लोग जान लेते हैं पहला जो है उद्देश्य, जिसको हम लोग इंग्लिश में सब्जेक्ट कहते हैं। वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसे उद्देश्य यानी सब्जेक्ट कहते हैं। इंग्लिश में तो आप लोग जानते ही होंगे। उद्देश्यकर्ता भी होता है, जैसे रॉकी खाना खा रहा है। यहाँ रॉकी उद्देश्य है क्योंकि उनके बारे में कुछ कहा जा रहा है। यह कर्ता भी है, यानी जो सब्जेक्ट होगा वही कर्ता भी होगा, जो उद्देश्य होगा वही कर्ता भी होगा। ओके, तो सब्जेक्ट को हम लोग हिंदी में उद्देश्य कहते हैं, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। सेकंड है इसमें विधेयक, जिसे हम लोग प्रेडिकेट कहते हैं। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कहा जाता है उसे विधेयक कहते हैं। इसके अंतर्गत मुख्यतः कर्म व क्रिया आते हैं। ओके, जैसे रॉकी खाना खा रहा है, खाना हो गया कर्म और खा रहा है हो गया क्रिया। अब आगे बढ़ लेती हूँ मैं। यहाँ खाना खा रहा है विधेय है क्योंकि यहाँ रॉकी के बारे में कुछ बताया जा रहा है। कर्म खाना और क्रिया खा रहा है विधेयक के अंतर्गत आते हैं। ओके, अब यहाँ पे थोड़ी सी कट हो गई है बट मैनेज कर लीजिए। वाक्यों को दो भागों में बांटा गया है, दो भाग में बांटा गया है, अर्थ के अनुसार और रचना के अनुसार। ओके, ये भी नोट डाउन कीजिएगा कि वाक्य को कितने भागों में बांटा गया है, दो भागों में, अर्थ के अनुसार, रचना के अनुसार। सीटेट की जो तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने लैंग्वेज में हिंदी चुना है, उनके लिए तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे ही क्वेश्चंस बनते हैं। दो चार नंबर के आपके इससे क्वेश्चंस जरूर आते हैं। ओके, अर्थ के अनुसार वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। वाक्य को दो भाग में बांटा गया है, अर्थ के अनुसार और रचना के अनुसार, और अर्थ के अनुसार आठ प्रकार के बांटे गए हैं। कौन सा है? विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, इच्छावाचक, संदेहवाचक, संकेतवाचक और विस्मयादि वाचक वाक्य। ओके, तो इतने सारे को स्क्रीनशॉट लेके नोट डाउन कर लीजिएगा। अब हम लोग इनके बारे में जानेंगे। पहला है विधानवाचक वाक्य। जिन वाक्यों का प्रयोजन कोई सूचना देता है, ठीक है, उन्हें विधानवाचक वाक्य कहते हैं। ये वाक्य किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थिति के बारे में कोई जानकारी देते हैं। जैसे पृथ्वी गोल है, यानी पृथ्वी गोल है, इसकी जानकारी ये हमें दे रहा है। मैं कल बीमार थी, इसके बारे में भी, भी वो अपने बारे में जानकारी दे रही है किसी और को। सेकंड है निषेधवाचक, ठीक है, जिन वाक्यों से किसी काम के न होने या न कर पाने का पता चलता है उन्हें निषेध। आप निषेध से ही समझ गए होंगे कि ये कोई आपको रूल में बांध रहा है या किसी किसी चीज को ये खारिज कर रहा है। ओके, कहते हैं इन वाक्यों में न, नहीं और मत शब्दों का प्रयोग होता है। जैसे मैं खेल नहीं सकता, फूल मत तोड़ो, ये सब पे निषेध लगाया गया है। ओके, थर्ड है इसमें प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों के द्वारा प्रश्न किया जाता है उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में क्या, कौन, कब, कैसा आदि प्रश्न सूचक शब्द आते हैं। तो ये तो समझाने की जरूरत ही नहीं है। एग्जाम्पल दिया गया है, तुम्हारा नाम क्या है और शीलू का जन्मदिन कब आता है। अब आज्ञा वाक अब आज्ञावाचक वाक्य, ये भी समझ गए होंगे आज्ञा, ठीक है। जिन वाक्यों में आदेश, निर्देश, आज्ञा, अनुमति, निवेदन, प्रार्थना आदि का भाव होता है उन्हें आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे तुम बैठकर पढ़ो, ये आदेश दिया जा रहा है। कृपया मेरी बैग ला दो, ये निवेदन कर रहा है। फिफ्थ है इसमें इच्छावाचक वाक्य। जिन वाक्यों से बोलने वाले की इच्छा, सुझाव, आशीर्वाद या शुभकामना आदि का पता चलता है इन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे, ये आशीर्वाद दिया जा रहा है यहाँ पे। और चलो कुछ खा लेते हैं, ये सुझाव दिया जा रहा है। सिक्स्थ है इसमें संदेहवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में किसी काम को होने के बारे में शंका या संदेह व्यक्त की जाती है उसे संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे शाम, शायद शाम को बारिश होगी, यानी यहाँ पे संभावना बन रही है बारिश हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती है। संभवतः रोनी चला जाए, ठीक है, वो चला भी, वो कामना कर रही है कि वो हो सकता है वो चला जाए और या फिर वो होगा भी। और आ जाती हूँ मैं सेवेंथ पे और एट, ठीक है। स्क्रीनशॉट I hope आप लोग सभी ले रहे होंगे। संकेत वाचक वाक्य, जिन वाक्यों में काम की सफलता या असफलता दूसरे काम पर निर्भर होती है उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे अगर मोहित खेलेगा तो मनीष भी खेलेगा, ठीक है, यानी मोहित अगर कर रहा है उस पर मनीष भी खेलेगा, यानी मनीष जो है मोहित पर डिपेंड है, ओके। यदि वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी, फसल भी डिपेंड है वर्षा के ऊपर, अगर वर्षा अच्छी हो रही है तो फसल भी अच्छी होगी। एट है विस्मयादि वाचक वाक्य। जो वाक्य भाव जैसे दुख, खुशी, आश्चर्य, शोक आदि को प्रकट करते हैं उसे विस्मयादि वाचक वाक्य कहते हैं। जैसे अरे तुम कब आए, ओह ये क्या हो गया, तो ये जो अचानक आते हैं ना तो इसी को बोलते हैं विस्मयादि वाचक वाक्य। तो I hope आप सभी स्क्रीनशॉट लेते गए होंगे। मैं बढ़ लेती हूँ आगे। अब रचना के अनुसार वाक्य के तीन प्रकार हैं, ठीक है। पहला था आठ प्रकार के, अब ये हो गए तीन प्रकार के। अब कौन कौन से हैं? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है और मिश्र वाक्य है। अब सरल वाक्य क्या होता है? जिन वाक्यों में केवल उद्देश्य, एक उद्देश्य और एक विधेयक होता है उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। यानी एक सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट होता है उसे सरल वाक्य यानी सिंपल सेंटेंस कहते हैं। जैसे मीशा खेल रही है, इसमें मीशा हो गई उद्देश्य और विधेयक हो गई खेल रही हैं। आप लोग इंग्लिश में ऑलरेडी ये सब पढ़ चुके होंगे।
और बच्चे पढ़ रहे हैं, बच्चे हो गया उद्देश्य और पढ़ रहे हैं हो गया विधेयक। स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। अब आते हैं संयुक्त वाक्य के बारे में, जिसे हम लोग कंपाउंड सेंटेंस भी कहते हैं। ऐसा वाक्य जो दो या दो से अधिक स्वतंत्र वाक्यों को योजक शब्दों द्वारा जोड़कर बना हो, योजक शब्दों द्वारा, ये नोट डाउन कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे तो जैसे हम चलते हैं पर तुम रुक जाओ, यहाँ पे पर पर आ गया योजक, ओके, हम चलते हैं, ये पहला वाक्य हो गया, तुम रुक जाओ, तो ये इसको ऐसे पकड़ में आएगा आपको कि यहाँ पे दो आपको सेंटेंस मिलेंगे, ओके, यहाँ पे दो सेंटेंस मिलेंगे, बीच में जोड़ने वाली कोई चीज मिलेगी, वो हो जाता है योजक, जिसे हम लोग कंपाउंड सेंटेंस कहते हैं। यहाँ पे आपको पहला सेंटेंस मिल रहा है और यहाँ पे सेकंड सेंटेंस मिल रहा है। और इसको भी देख लेते हैं, शिक्षा कक्षा में आए, यहाँ पे आपको खत्म हो गया, अगर आप इसको हटा दो तो भी आपका काम चल सकता है, बट यहाँ पे और दे दिया और वे पढ़ने लगे, और यहाँ पे हो गया आपको विधेयक। तो स्क्रीनशॉट लेके अगर समझ में आ गया है तो ठीक है, नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बताएँ, मैं फिर से आप लोगों को ये चीज रिपीट कराऊंगी। संयुक्त वाक्यों को जोड़ने के लिए और, पर, एवं, परंतु तथा किंतु आदि योजक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब आती हूं मैं मिश्र वाक्य को, यानी complex sentence. Okay, complex means हो गया आपको मिश्र, यानी मिश्रित है ये बिल्कुल। ऐसा वाक्य जिसमें एक प्रधान वाक्य से एक या एक से अधिक आश्रित वाक्य जोड़ दिए गए हो, यानी एक इसमें प्रधान होगा और उनसे रिलेटेड और वाक्य को उन पे आश्रित करके जोड़ दिया जाता है, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे मैंने सुना है कि रोहन घर पहुंच गया है, इसमें मैंने सुना है, ठीक है, यहाँ पे प्रधान वाक्य हो गया कि आपका योजक हो गया, रोहन घर पहुंच गया है, यानी ये जो सेंटेंस है ये इस पे आपको डिपेंड हो गया, इसलिए इसे आश्रित वाक्य कहते हैं। यहाँ मैंने सुना है प्रधान वाक्य है जो योजक शब्द की की सहायता से आश्रित वाक्य रोहन घर पहुंच गया है से जुड़ा है। मिश्र वाक्यों में की, क्योंकि, जब तब, जैसा तैसा, यदि, तो आदि योजक शब्द का प्रयोग होता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नोट डाउन जरूर कीजिएगा, इनसे क्वेश्चंस काफी बार आते हैं। अब या यह भी जान लो, ये भी इंपॉर्टेंट है, एक प्रकार का वाक्य को दूसरे प्रकार के वाक्य में बदला जा सकता है, ठीक है, इसे वाक्य परिवर्तन कहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, वाक्य परिवर्तन किसको कहते हैं, तो एक प्रकार के वाक्य को हम जब दूसरे में चेंज कर देते हैं तो उसे वाक्य परिवर्तन कहते हैं। अब आ गया हमारा रिकॉल, यानी हमने अभी तक क्या जाना।
शब्दों का सार्थक एवं व्यवस्थित समूह वाक्य कहलाता है। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं, विधानवाचक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, निषेधवाचक, इच्छावाचक, संदेहवाचक, संकेतवाचक और विस्मयादिवाचक। रचना के अनुसार वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल, संयुक्त और मिश्र। के अब चूंकि मैंने बोला था ये छोटी सी बच्ची की बुक है, तो आप देख सकते हो सामने आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे, ये यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया गया है जो बच्चे ने अपने टास्क को पूरा कर लिया है। ये काम आपको भी करना है, बस आपको यहाँ पे देख लेना है, ठीक है। और ये देखते जाओ, ये कितने टेढ़े मेढ़े राइटिंग में, सुंदर सुंदर राइटिंग में वो अपने टास्क को पूरा किया है। आपको भी करना है, कीजिएगा ज़रूर, इसे हल्के में लेके मत छोड़िएगा, ठीक है। ये भी कोई हल्की चीज़ नहीं होती है। भाषा खेल, ठीक है, यहाँ पे एक दी गई है जिसे स्क्रीनशॉट लेके आपको पढ़ना है, ठीक है। अब इन सबको स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, और नहीं तो मैं पीडीएफ डाल दे रही हूँ आपको टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पे जाके आप ये सब पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये था आज का चैप्टर जो हो गया है यहीं पे समाप्त। मैं नेक्स्ट चैप्टर लेके तुरंत हाजिर होंगी, तो मेरे चैनल पे आप ज़रूर बने रहिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू.